इस नई ट्रिक से अगर आप कांदा भजिया बनाते हैं तो आपके कांदा भजिया एकदम क्रिस्पी और करारे बनेंगे और इस बारिश में आप इसे एंजॉय कर सकते हैं गर्मा गर्म चाय के साथ में। तो चलिए बिना किसी देरी के ये कांदा भाजी या कांदा भजिया बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको लेना है तीन से चार प्याज, जिसे अच्छे से छील लिया है मैंने और इसे स्लाइसेस में कट कर लिया है। ऐसी लंबी लंबी और पतली पतली आपको स्लाइसेस कट करनी है कुछ इस तरीके से और इनको अलग अलग कर लें। ऐसे बड़े बड़े लच्छे तैयार हो जाने चाहिए आपके प्याज के। आप चाहें तो इसे पानी के अंदर सोख करके रख सकते हैं, तो जो इससे आपके आँसू बिल्कुल भी नहीं आएँगे जब इसे कट करेंगे तो आप। अब इसमें हम डालेंगे एकदम बेसिक मसाले, जैसे आप डालें एक से दो हरी मिर्ची बारीक कटी हुई। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ढेर सारे टिप्स और ट्रिक्स परफेक्ट कांदा भजिया बनाने के लिए, तो ये ज़रूर ट्राई करें, बहुत अच्छा लगेगा आपको इस तरीके से बनाना। इसमें हमने डाला है एक चौथाई कप धनिया। धनिया और प्याज इतना अच्छा कॉम्बिनेशन है, बहुत मज़ा आता है इसे खा के। फिर इसमें हम डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, तो मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच कश्मीर रेड चिली पाउडर। आप चाहें तो कम ज़्यादा कर सकते हैं आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसमें हमने डाला है नमक स्वाद अनुसार। आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे गरम मसाला ऐड किया है। आप भुने हुए जीरे का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं एक अच्छा फ्लेवर देने के लिए। साथ ही में आप यहाँ पे चाहें तो अजवाइन यूज़ करें एक चम्मच। मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच सौंफ ली है। मुझे सौंफ का पर्सनली फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है पकौड़े के अंदर, स्पेशली कांदा भजिया में तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब हमें सिर्फ प्याज को मसलना है हाथों से कुछ इस तरीके से। जब भी आप देखेंगे हम नमक को डालते हैं प्याज के अंदर तो प्याज बहुत पानी रिलीज़ करता है, इसीलिए स्टेप करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप जब भी इसमें नमक डालेंगे तो आप देखेंगे धीरे धीरे पानी रिलीज़ करेगा प्याज और इससे ये एकदम सॉफ्ट और मशी हो जाएगा। जैसे ही हमारा प्याज थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा हमें बिल्कुल भी एक्स्ट्रा पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ हम besan डालेंगे और हमारे जो भजिए का घोल है वो तैयार हो जाएगा। इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो हंड्रेड परसेंट क्रिस्पी और करारे आपके कांदा भजिया बनके तैयार हो जाएंगे, इसकी मेरी गारंटी है। आप देखेंगे सारे मसाले अच्छे से कोट हो गए हैं प्याज के अंदर और प्याज काफ़ी सॉफ्ट भी हो गए हैं। और अगर आप देख सकते हैं मेरे हाथ में काफ़ी पानी रिलीज़ करा है प्याज ने, तो इस तरीके से हमें एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कांदा भाजी या कांदा भजिया बनाने का तरीका एकदम डिफरेंट होता है बाकी पकौड़ों से, इसीलिए इतने टेस्टी लगते हैं और बहुत मज़ा आता है इन्हें खाने में। अब यहाँ ऐड करूँगी मैं आधा कप besan. यहाँ मैंने बॉम्बे besan यूज़ किया है, आप कोई भी besan यूज़ कर सकते हैं। ट्राई करें जो भी आप besan यूज़ करें वो थोड़ा सा बारीक हो। अगर बहुत ज़्यादा मोटा आपका besan रहेगा तो आपके जो भजिया हैं वो इतने अच्छे नहीं बनेंगे। अब besan को अच्छे से इसके साथ मसलेंगे हम और आपको देखना है कि besan अच्छे से कोट कर ले सारे प्याज को। अब आप इसके बाद एक और बैच में besan ऐड करें, इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा करके besan ऐड कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो यहाँ पे एक से दो चम्मच पानी और ऐड कर सकते हैं, पर मुझे अभी ज़रूरत नहीं लग रही है इसलिए मैं बिल्कुल भी ऐड नहीं करूँगी। अब मैं यहाँ ले रही हूँ एक चौथाई कप besan और, तो एक चौथाई कप besan आप इसमें और ऐड करें।
और हम वापस से इसे अच्छे से मिलाएँगे प्याज के अंदर। आप चाहें तो अपने पसंदीदा कोई भी सब्ज़ी इसमें ऐड कर सकते हैं, पर कांदा भजिया इसी तरीके से अच्छे लगते हैं। दूसरी तरफ मैंने चाय अच्छे से उबालने के लिए रख दी है, क्योंकि चाय और कांदा भजिया इतना अच्छा कॉम्बिनेशन है। मैंने यहाँ पे एक चम्मच पानी डाला है, क्योंकि हमें इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो एकदम परफेक्ट चाहिए। मैं आपको बताती हूँ कैसे चेक करना है। देखिए जो besan है वो अच्छे से कोट हो चुका है। अब आप देखेंगे कि काफ़ी स्टिकी हो गया है हमारा घोल और ये हाथ से चिपकने लगा है, तो एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है इसकी। एक तरफ मैंने तेल को एकदम गर्म कर लिया है हाई हीट पे। पहले आपको हाई हीट पे पकौड़े को डालना है, उसके बाद हम फ्लेम को पहले लो रखेंगे ताकि वो अच्छे से सिक जाएं। देख रहे हैं आप, मैं सिर्फ ऊपर से घोल ऐसे डाल रही हूँ, मैंने बिल्कुल भी शेप नहीं कर रही हूँ। अगर आपने इन्हें शेप करा तो ये ऐसे बॉल जैसा फॉर्म हो जाएगा इसमें और वो अंदर से थोड़े कच्चे रहेंगे और बाहर से क्रिस्पी रहेंगे। पर हमें एकदम करारे बनाने हैं इन्हें, तो इसलिए हम ऐसे डायरेक्टली इसमें डालेंगे, बिल्कुल भी इन्हें शेप ना करें। बस आपको अलग-अलग ऐसे प्याज के लच्छे तेल के अंदर डालने हैं। अब आप फ्लेम को एकदम लो कर लें और अच्छे से सिकने दें इन्हें एक से दो मिनट के लिए, ताकि ये अंदर से भी अच्छे से सिक जाएं। अगर आपने इनिशियली फ्लेम को लो रखा था और बाद में हाई करेंगे तो आपको जो कांदा भजिया हैं वो तेल पी जाएंगे और बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। तो स्टार्टिंग में हमें पहले फ्लेम को हाई रखना है, फिर वापस लो कर लें और जैसे ही ये थोड़े से गोल्डन कलर ले लें तो वापस से हमको फ्लेम को हाई करना है। अब आप देख सकते हैं थोड़े से गोल्डन हो गए हैं ये। अब मैंने फ्लेम को हाई कर लिया है और आप एक झारी की मदद से सारे भजिए को निकाल लें। अब आप पकौड़े को एक चलनी में निकाल लें, पेपर टॉवल में बिल्कुल भी ना निकालें, क्योंकि जो पकौड़े हैं वो थोड़ा सा पानी रिलीज़ करते हैं वेपर के फॉर्म में और पकौड़े एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। अब इसे हम डायरेक्टली सर्व करेंगे चटनी के साथ में। ऊपर से थोड़ा चाट मसाला डालें और चाहें तो आप धनिया भी डाल सकते हैं। गरम पकौड़ों को सर्व करें चाय के साथ में और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। मैं जल्द ही लौटूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए stay safe and stay healthy.